हेलो एवरीवन, मैं हूं Anil Patidar, welcome to Magnet Brains Hindi. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, आज हम लोग बात करेंगे कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जो हमारा विषय है उसका नाम है नागरिक शास्त्र। और नागरिक शास्त्र के अंतर्गत हमने शुरू किया था अध्याय नंबर आठ। अध्याय नंबर आठ का नाम है हाशियाकरण से निपटना। तो हाशियाकरण से निपटने के अंतर्गत आज हम लोग करने वाले हैं NCERT Solutions, जो हर एक चैप्टर के बाद में कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके उत्तर जानने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ NCERT के अंदर जो भी अलग से क्वेश्चन दिए गए हैं हम उनके भी उत्तर जानेंगे। सबसे पहले मैं हेडिंग को बता दूं कि हाशियाकरण से निपटने का मतलब क्या होता है। दोस्तों आपको बताना कि प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था हाशियाकरण की परिभाषा, हाशियाकरण की समझ से हमने समझा था थोड़ा सा कि हाशियाकरण का मतलब होता है कि समाज में कोई ऐसा समुदाय जिसको मेन समाज से बाहर कर दिया गया है या किनारे पर ढकेल दिया गया, उसका मतलब होता है हाशियाकरण। और इन्हीं हाशियाई समुदाय के साथ जो भेदभाव हो रहा था उससे निपटने के जो तरीके होते हैं उसी को बोलते हैं हम लोग हाशियाकरण से निपटना, जिसमें हमने बहुत सारे तरीकों की चर्चा की है और कुछ कानून को यहाँ पर विशेष जिक्र किया गया है। जैसे कानून नंबर 1989 में हम लोगों ने पढ़ा था, 89 का एट्रोसिटी एक्ट पढ़ा था, अत्याचार निवारण अधिनियम। तो ऐसे बहुत सारे कानून यहाँ पर हम लोग पढ़ चुके हैं। अब बारी आती है NCERT Solutions की, तो देखते हैं एक एक करके क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करते हैं और देखते हैं इसके उत्तर सटीक क्या निकलने चाहिए। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या है। पहले क्वेश्चन को इत्मीनान से पढ़े, उत्तर अपने आप बाहर आ जाएगा। क्वेश्चन क्या है, दो ऐसे मौलिक अधिकार बताइए। अब आपको बताना क्या है, खाली दो मौलिक अधिकार बताए, बताना है जिनका दलित समुदाय प्रतिष्ठापूर्ण और समतापूर्ण व्यवहार पर जोर देने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब ऐसे दो मौलिक अधिकार बताना हम लोगों को जो दलित समुदाय के प्रतिष्ठापूर्ण, मतलब उनको कहीं ना कहीं एक गरिमापूर्ण, मतलब एक इज्जत दिलाने का प्रयास करते हैं, साथ ही साथ समतापूर्ण व्यवहार देने पर जोर देते हैं। समतापूर्ण मतलब समानता वाले व्यवहार पर जोर देते हैं, तो उसके लिए दलित इस्तेमाल कर सकते हैं इन दो मौलिक अधिकारों को। इस सवाल का जवाब देने के लिए प्रश्न संख्या चौदह पर दिए गए मौलिक अधिकारों को दोबारा पढ़िए। प्रश्न संख्या चौदह में जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं बस वही मौलिक अधिकार तो इसका उत्तर है। तो अगर आप प्रश्न संख्या चौदह में जाएंगे तो आपको कुछ वहां पर कुछ बातें मिलेगी। दो मौलिक अधिकारों के बारे में वहां पर अक्सर जिक्र किया गया है। तो मैं बता देता हूं कि ये किसकी बात करना चाह रहे हैं। ये दो अधिकार की बात करना चाह रहे हैं कि वो दो अधिकार कौन से मौलिक अधिकार जिसका इस्तेमाल करके दलित समुदाय अपने प्रतिष्ठापूर्ण और समतापूर्ण व्यवहार पर जोर देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो पहला जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं समानता का अधिकार। समानता का अधिकार पर बहुत जोर दिया जाता है, समानता का अधिकार। तो पहला इसका जो उत्तर बनेगा क्या बनेगा, एक मौलिक अधिकार तो हमको समझ में आएगा समानता का अधिकार।
अब समानता के अधिकार में कौन कौन से अधिकार आते हैं? दोस्तों हम लोगों ने पढ़े थे कि समानता के अधिकार में कौन कौन से आर्टिकल आते हैं। मेनली आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 17 ये आते हैं। आर्टिकल 18 भी आता है, लेकिन दलित समुदाय से अगर जोड़ के देखेंगे हम तो मेनली दो आर्टिकल यहाँ पर बात करते हैं जिसकी पेज नंबर 14 में जिक्र किया गया है, आर्टिकल नंबर 15, आर्टिकल नंबर 17। <coughs> तो आर्टिकल नंबर 15 और आर्टिकल नंबर 17 क्या बात करते हैं? आर्टिकल नंबर 15 और आर्टिकल नंबर 17 बोलते हैं कि आर्टिकल नंबर 15 बोलता है कि किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को लिंग, जाति, लिंग, जाति, धर्म, वर्ण और जन्म स्थान के आधार पर उसके साथ भेदभाव नहीं कर सकते। तो जन्म स्थान के आधार पर किसी व्यक्ति से क्या नहीं कर सकते आप? भेदभाव नहीं कर सकते। तो कुल मिला के किसी व्यक्ति के साथ जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर, कलर के आधार पर और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। कौन नहीं करेगा? कोई व्यक्ति नहीं कर सकता, कोई संस्था नहीं कर सकती और इवन राज्य यानी सरकार भी ये काम नहीं कर सकती। तो समानता का अधिकार को लेकर के आर्टिकल 15 था। और जो प्रश्न क्रमांक 14 की ये बात कर रहे हैं उस प्रश्न के अनुसार तो वहां पर आर्टिकल 17 की बात भी है जिसका नाम है अस्पृश्यता का उन्मूलन, अस्पृश्यता की समाप्ति, मतलब छुआछूत की समाप्ति, की समाप्ति, उन्मूलन। तो अस्पृश्यता की समाप्ति भी यहाँ पर लिखा गया। तो अगर आप थोड़ा सा इसको डिटेल में भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपने खाली इतना लिख दिया कि समानता के अधिकार वो मौलिक अधिकार है जिसका इस्तेमाल दलित अक्सर इस्तेमाल करते हैं अपनी डिग्निटी को बचाने के लिए, तो उसमें आपका आर्टिकल 15, आर्टिकल 17 का जिक्र कर देना है, तो आपका उत्तर और सटीक हो जाएगा। अब समानता का अधिकार दूसरा जो आता है, दूसरा अधिकार कौन सा आता है? वो आता है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों इस पूरे चैप्टर में हम लोगों ने अक्सर ये चीज पढ़ी है कि बहुत सारे दलित जातियों को जबरदस्ती किसी काम को कराने के लिए मजबूर किया जाता है। जैसे रत्नम, रत्नम की कहानी ले लो, इस चैप्टर में हमने एक कहानी भी पढ़ी थी जिसमें रत्नम के परिवार को पुजारियों के पैर धो के नहाना पड़ता था। तो दोस्तों वो, वो जो प्रथा थी वो बहुत गलत प्रथा थी। उसमें क्या था कि जबरदस्ती ए दलित होने के नाते उसको ये काम करना पड़े, ये उसकी भाई आज़ादी के खिलाफ है। तो उसकी स्वतंत्रता थी ये कि वो चाहे जिस चीज़ को चॉइस कर सकता है, वो चाहता अगर नहीं करूंगा एक काम तो नहीं कर सकता। तो कहीं ना कहीं स्वतंत्रता के अधिकार की भी यहाँ बार बार बात की गई है। और स्वतंत्रता का अधिकार शुरू होता है आपका आर्टिकल 19, 20, 21, 22 सब में लिखा हुआ है ना, तो आर्टिकल 19, 20, 21, 22 में लिखा हुआ है। लेकिन यहाँ पर बात आती है आर्टिकल 19 की बात करते हैं और आर्टिकल 21 की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपके अधिकार बनता है कि यहाँ पर हर एक चीज आपको मिलना चाहिए, स्वतंत्रता हर एक चीज की मिलना चाहिए। आपको जो काम करना है वो कर सकते हैं, नहीं करना नहीं कर सकते। जो अधिकार दूसरे समुदाय के लोगों को मिला है वो दलित को मिलना चाहिए। तो यहाँ पर दो मौलिक अधिकार की बात की गई जो दोनों मेंशन करना है आपको, समानता का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार। मैं इसको मिटा रहा हूं, फिर मैं आपको उत्तर दिखा रहा हूं।
लगभग लगभग उत्तर में हम लोगों ने खाली इन दोनों के ही नाम लिखे हैं। देखिए क्या है। अच्छा, समानता के अधिकार के बाद एक और अधिकार आ सकता है। आप चाहे तो मौलिक अधिकार में समानता के अधिकार के अलावा एक और अधिकार जोड़ सकते हैं जो बोलता है तीसरा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। आपको पता ना शोषण के विरुद्ध अधिकार मतलब क्या होता है? किसी व्यक्ति को स्वतंत्रता नहीं देना शोषण होता है। तो रत्नम का जो केस आया था उसमें ये भी बोल सकते हैं स्वतंत्रता का अधिकार तो था नहीं, लेकिन अगर जानबूझ के उसको फोर्सफुली कराया जाए तो शोषण है। अच्छा, रत्नम के परिवार में स्वतंत्रता की बात कर ली, लेकिन रत्नम के बाद हमने एक और चीज पढ़ी थी, मेला उठाने वाली प्रथा। तो मेला ढोने वाली प्रथा क्या है? वो तो शोषण है। तो कहीं ना कहीं या तो आप दो अधिकार लिख दो पहले वाले जो मैंने आपको बताया, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, या वो तीसरे अधिकार का नाम भी लिख सकते हैं, शोषण के विरुद्ध अधिकार। लेकिन अगर दोनों लिखने हैं, लेकिन पूछा क्या है कि दो मौलिक अधिकार की बात करें तो दो मौलिक अधिकार लिखने हैं, तो दो जो हमने उत्तर में लिखे आप वही लिख सकते हैं। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, दोनों को एक करके लिख सकते हैं, या तीसरा वाला अधिकार जो है उसको बोलते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार, वो भी आप लिख सकते हैं। अब देखिए इसमें क्या है, ऐसे दो मौलिक अधिकार जिनका दलित समुदाय प्रतिष्ठापूर्ण और समतापूर्ण व्यवहार पर जोर देने के लिए करते हैं। तो अधिकार कौन कौन से? वो है एक समानता का अधिकार जिसमें आर्टिकल 15-17 का जिक्र कर सकते हैं। शोषण के विरुद्ध अधिकार, फोर्सफुली किसी को जबरदस्ती किसी से काम करवाने पर रोक लगाई गई है, ये भी कर सकते हैं। स्वतंत्रता के अधिकार का जिक्र भी कर सकते हैं अगर आपको शोषण याद नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, वो सही उत्तर है उसका, क्योंकि तीनों अधिकार की बात यहाँ पर की गई है दलित समुदाय के लिए। क्वेश्चन नंबर अगला पढ़ते हैं। अब देखो रत्नम की कहानी से क्वेश्चन पूछा गया है। रत्नम की कहानी याद करो जरा, पहले आपको मैं रत्नम की कहानी सुना दूं, फिर मैं इस मुद्दे पर आता हूं कि रत्नम की कहानी का इस अधिनियम से क्या संबंध है। तो ये कहानी शुरू होती है एक गांव की जिसका नाम है जकमालगुर। जकमालगुर नाम का एक गांव है जहां पर ये कहानी शुरू होती है। वहां पर लोग जुटे हुए इकट्ठे हो रहे थे किसी उत्सव को मनाने के लिए, और उत्सव जो था वो हर पांच साल में मनाया जा रहा था। हर पांच साल में उस गांव के, के जो स्थानीय देवता है उनको उनकी पूजा करने के लिए होता है। अब क्या होता है, उस जकमालपुर गांव में आसपास के 20 गांवों के पुजारी जो है वो आते हैं और पूजा करते हैं। ये रूल था वहां का। और वैसे ही शुरुआत होती है उत्सव की। लेकिन उत्सव की शुरुआत करने से पहले उन 20 पुजारियों के पैर धोने की रिवाज है, रस्म है। और उस रस्म में क्या होता है, उनका पैर जो धोता है वो एक दलित परिवार का व्यक्ति धोता है। उनके पैर धोने के बाद जो पानी बचता है उससे वो नहाता है। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा अजीबोगरीब प्रथा लग रही थी। लेकिन सालों से बहुत सारी ऐसी परंपराएं देश में दोस्तों चल ही आ रही थी। तो ये परंपरा का जो अब वो जो दलित परिवार है वो एक फिक्स परिवार है कि इस गांव में यही दलित परिवार जो इसी को ये ये जो है अधिकार मिला है कि आप ये काम आप ही करोगे। रत्नम नाम का एक व्यक्ति था जिसके परिवार को अक्सर ये काम मिलता था, हर पांच साल में उसके परिवार के लोग ये करते थे। रत्नम के पिताजी पहले उनके पैर धो करके नहाते थे और उसके दादाजी पहले ये काम करते थे, लेकिन रत्नम जो है उसके परिवार में सबसे पढ़ा लिखा व्यक्ति था। 20 वर्षीय रत्नम इंजीनियरिंग कर रहा था। इंजीनियरिंग होने करने की वजह से उसको कॉलेज में समानता का व्यवहार तो देखने को मिला होगा, और एज ए पढ़ा लिखा आदमी ये सोचता है कि जो रीति रिवाज है वो सही नहीं है।
तो उसने क्या इसका विरोध करना शुरू किया। उसने बोला कि आप जबरदस्ती मेरे ऊपर वो चीज़ नहीं थाम सकते जो मैं नहीं करना चाहता, आप जबरदस्ती मेरे ऊपर वो चीज़ थोप नहीं सकते जो मैं नहीं करना चाहता। मुझे नहीं पता, मुझे नहीं विश्वास है ऐसी पुरानी परंपराओं पे, और दलित होने के नाते ये जोर जबरदस्ती आप मुझसे नहीं करवा सकते, इसलिए कि मैं दलित हूँ। और रही बात दूसरी कि आप मुझे मंदिर में जाने का अवसर भी नहीं दे रहे। कभी भी रत्नम के परिवार को मंदिर में घुसने तक भी नहीं दिया गया, और वहीं उस प्रोग्राम की शुरुआत उनसे करवा रहे हैं। तो रत्नम ने इसको मना कर दिया। अब ऊंची जाति के जो ताकतवर लोग हैं वो कहीं ना कहीं रत्नम से खफा हो गए, गुस्सा हो गए। रत्नम से ऊंची जाति के लोग गुस्सा हो जाते हैं और साथ ही साथ रत्नम की जो जाति, दलित जाति के लोग हैं, वो भी उससे गुस्सा हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखने को क्या मिलता है, रत्नम से दूसरी जाति के लोग तो गुस्सा हो ही रहे हैं, अपनी जाति के लोग, समुदाय के लोग भी रत्नम से गुस्सा हो जाते हैं। क्यों गुस्सा हो जाते हैं? क्योंकि अपनी ही जाति के लोगों को डर ये था कि हम सारे लोग तो मजदूरी करते हैं, और मजदूरी कहाँ पर करते हैं? जो उच्च जाति के सवर्ण लोग हैं, इनके खेत खलिहान में तो हम लोग मजदूरी करते हैं। अगर रत्नम के इस डिसीजन की वजह से कि ये पैर नहीं धोएगा तो हमारे आजीविका का क्या होगा, ये लोग तो हमें जॉब देना बंद कर देंगे। तो उन्होंने रत्नम का भी विरोध करना शुरू किया और ऊंची जाति के लोगों ने ये, ये गांव में सूचना फैला दी कि कोई भी उस रत्नम के घर कोई परिवार का साथ नहीं देगा, उसका बाइकआउट कर दो, उसको क्या कर दो, बहिष्कार कर दो। अब हुआ ये कि रत्नम का बहिष्कार किया गया। एकाएक रात को रत्नम की झोपड़ी में किसी ने आग लगा दी, हो न हो वो ऊंची जाति के लोगों ने ही करवाया होगा। तो रत्नम के घर में आग लग जाती है। रत्नम अपनी माताजी को लेकर के वहां से जैसे तैसे जान बचा के निकल जाता है। रत्नम जाकर के सबसे पहले जाकर के एक अधिनियम के अंतर्गत अपनी शिकायत दर्ज करवाता है। कौन सा अधिनियम? अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 में अपनी शिकायत दर्ज करवाता है। उसकी शिकायत दर्ज की जाती है क्योंकि उसके साथ क्या हुआ था, अत्याचार भी हुआ था और बहिष्कार भी हुआ था। तो अत्याचार और बहिष्कार के खिलाफ वो इस अधिनियम के अंतर्गत अपनी रिपोर्ट दर्ज करवाता है। एफआईआर दर्ज होने के बाद पुलिस प्रशासन जांच में लग जाती है, जांच पड़ताल होती है मामले की, मीडिया भी उसका साथ दे जाती है और अंत में होता यह है कि रत्नम के रत्नम को मिलता है न्याय और ऐसी रूढ़िवादी परंपरा को समाप्त कर दिया जाता है आखिर में। लेकिन अंत उसका सही नहीं हुआ। अंत में ये हुआ कि रत्नम को मजबूरी में अपना घर छोड़ना पड़ा। तो दोस्तों ये थी वो स्टोरी। अब हम लोग प्रश्न पर आते हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि रत्नम की कहानी जो हमने अभी सुनी और 1989 में के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के प्रावधानों को दोबारा पढ़िए। अब एक कारण बताइए कि रत्नम ने इसी कानून के तहत शिकायत क्यों दर्ज कराई। देखिए इसमें कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती उस काम के लिए फोर्स नहीं कर सकते जो अमानवीय हो। ये आर्टिकल, ये ये जो कानून है ना 1989 का, इसमें साफ शब्दों में एक लाइन लिखी हुई है कि किसी व्यक्ति से वो काम फोर्सफुली नहीं करवा सकते जो अमानवीय हो, जो गलत हो, जो सही नहीं, वो जो नहीं करना चाहता है।
तो कहीं ना कहीं इसी वजह से उस अत्याचार के खिलाफ रत्नम को यहाँ पर आना पड़ा, क्योंकि रत्नम को जबरदस्ती पुजारियों के पैर धोकर के उस पानी से नहाने को कह रहे थे, जो कि रत्नम ने बोला कि मैं ये काम नहीं करूंगा, क्योंकि एज ए दलित आप मुझे प्रताड़ित नहीं कर सकते कि भाई मैं दलित हूँ इस वजह से आप काम करवा रहे हो। तो ऐसी पुरानी रूढ़िवादी परंपरा को मैं नहीं मानता, मैं उसका बहिष्कार करता हूँ। इसी वजह से रत्नम को जाना पड़ा कहाँ पर, इस जगह पर जाना पड़ा। ठीक है, इसका उत्तर समझते हैं। बहुत सिंपल सी कहानी थी, लेकिन कहानी का सार समझना पड़ेगा। अब बोल रहे हैं कि कोई शिकायत को दर्ज दर्ज कराई, एक कारण बताइए। एक कारण क्या हम लोग इसके लिए एक दो कारण बता सकते हैं, ठीक है ना। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम 1989 क्या बोलता है कि अब इसमें क्या होता है, रत्नम को पुजारियों के पैर धोवन के पानी से नहाने के लिए मजबूर किया जा रहा था, काम ये हो रहा था, इसलिए रत्नम ने क्या किया, इसका विरोध किया। इस अधिनियम के अनुसार अनुसूचित जाति या अनुसूचित तथा अनुसूचित जनजाति के किसी व्यक्ति को ऐसा कार्य करने के लिए मजबूर मजबूर करना जो कि मानवीय प्रतिष्ठा के अनुरूप नहीं है। मानवीय प्रतिष्ठा मतलब एज ए ह्यूमन बीइंग होते हुए आपसे वो काम करवाया जा रहा है तो वो गलत होगा। आपकी इच्छा ही नहीं, आप क्यों पैर धोगे किसी और के, या मेला ढोने की प्रथा में आप गंदगी साफ क्यों करोगे, ये आपका कोई अधिकार नहीं बनता है। मतलब ये आप पे थोप नहीं सकते, आपकी इच्छा है तो कर सकते, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। अपराध माना गया है तो बोला कि अगर ये काम करवाओगे जबरदस्ती किसी से तो वो अपराध होगा। रत्नम ने इसीलिए इसके अंतर्गत शिकायत दर्ज करवाई। अब ये तो रत्नम वाला बात हो गया। अगर मान लो किसी को जबरदस्ती कोई चीज खाने को बोलते तो इसमें लिखा हुआ है नाइनटीन एटी नाइन के कानून में कि यदि किसी व्यक्ति को जबरदस्ती, जो अनुसूचित जाति या जनजाति का है, उसको जबरदस्ती अगर कोई ऐसी चीज खाने पर मजबूर करे जिसको खाया नहीं जा सकता तो वो भी अपराध की श्रेणी में आती है। अगर आप आदिवासी हो, जनजाति के ना और अनुसूचित जाति के नाम पर कोई जमीन है उसको कब्जा कर रहे हो तो भी आप पात्र होंगे सजा के। अगर आप महिलाओं को नुकसान पहुंचा रहे हो, अपशब्द कह रहे हो या जबरदस्ती उसके साथ जोर जबरदस्ती कर रहे हैं तो भी वो अपराध की श्रेणी में आता है। तो 1989 का कानून बहुत कुछ बोलता है, इसमें लंबी अपराधों की लिस्ट है जिसमें से आपको खाली रत्नम को जोड़ के एक अपराध बताना था कि जबरदस्ती अमानवीय काम नहीं करवा सकते किसी व्यक्ति से। क्वेश्चन नंबर तीन पढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन नंबर तीन है कि सी के जानू और अन्य आदिवासी कार्यकर्ताओं को ऐसा क्यों लगता है कि आदिवासी भी अपने परंपरागत संसाधनों के छीने जाने के खिलाफ 1989 के इस कानूनों का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस कानून के प्रावधानों में ऐसा क्या खास है जो उनकी मान्यता को पुष्टि देता है। 1989 के कानून की बात की जा रही है। सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा क्लियर कर दूं कि क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है, क्योंकि NCERTs के जो क्वेश्चन इसमें Civics में दिए गए नागरिक शास्त्र में, वो बड़े बड़े प्रश्न हैं दोस्तों। कई बार तो प्रश्न ही समझ में नहीं आ रहा है कि क्या पूछना क्या चाह रहा है। तो पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि वास्तव में प्रश्न क्या पूछना चाह रहा है। एक बार दोबारा से मैं इसको पढ़ देता हूँ।
सीके जानू, अब ये सीके जानू कौन है? आप चैप्टर पढ़ना, उसमें मैंने पढ़ाया भी है। सीके जानू साहब एक आदिवासी कार्यकर्ता है जो आदिवासियों की जागरूकता के लिए काम कर रहे थे। बहुत अच्छे इंसान है जो आदिवासी के अधिकारों की मांग करते लगातार। सीके जानू साहब और अन्य आदिवासी कार्यकर्ताओं को ऐसा क्यों लगता है कि आदिवासी भी अपने परंपरागत संसाधनों के छीने जाने के खिलाफ 1989 के कानून का इस्तेमाल कर सकते हैं? 1989 का कानून याद करो जरा, जिसका नाम क्या है? उसका नाम है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम। अब इसका दूसरा पार्ट क्या बोल रहा है? अनुसूचित जनजाति अत्याचार, मतलब जनजाति मतलब क्या होता है? जनजाति मतलब आदिवासी होता है। तो आदिवासियों के अधिकारों की रक्षा के लिए, अत्याचार के लिए भी तो कानून बना हुआ है। तो बिल्कुल उनको सही लगता है। क्यों? क्योंकि इस कानून में लिखा हुआ है कि यदि किसी आदिवासी व्यक्ति की जमीन को कोई दूसरा गैर आदिवासी व्यक्ति अपने नाम कराता है, कब्जा करता है, तो ऐसे में वो सजा का प्रार्थी होगा, सजा का पात्र होगा। तो कहीं ना कहीं 1989 का जो अधिनियम है वो आदिवासियों की रक्षा भी करता है। सीके जानू साहब ने तो सरकार पर आरोप भी लगाया कि सरकार खुद इस कानून का भी उल्लंघन कर रही है, जो कि हमने चैप्टर में पढ़ा था, उसको समझेंगे हम लोग। फिलहाल क्या है कि छीने जाने के खिलाफ 1989 के इस्तेमाल कर सकते हैं। इस कानून के प्रावधान में ऐसा क्या खास है? तो खास क्या है कि कोई भी दूसरा व्यक्ति, दूसरा से मतलब गैर आदिवासी व्यक्ति आदिवासियों के नाम पर जमीन को ना तो कब्जा कर सकता है, न छीन सकता है और न ही उसको अपने नाम करवा सकता है। उसके नाम करवाना भी संवैधानिक रूप से, जो संवैधानिक नहीं है, इलीगली नाम करवाता वो भी गलत है। तो कहीं ना कहीं खेती के लिए जो लोग ज़मीनें ले रहे थे और जंगल काट रहे थे, सब कुछ हो रहा था। क्योंकि हमने पिछले चैप्टर में क्या पढ़ा कि आदिवासियों की सबसे बड़ी समस्या थी विस्थापन की, उनको अपना जगह छोड़नी पड़ रही थी। क्यों? क्योंकि दूसरे खनन वाले उद्योगों वालों ने उनकी ज़मीन छीन ली थी। तो ये अधिनियम उससे बचाता है, इसलिए इसकी खास बात यह है। अब बात करते हैं आगे, सी के जानू साहब ने इसका, इसको क्यों इतना तवज्जो दिया। सी के जानू और अन्य आदिवासी कार्यकर्ताओं की सोच का कारण क्या है? कारण ये है कि 1989 के कानून का एक प्रावधान यह भी है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के किसी व्यक्ति के नाम पर आवंटित की गई या उसके स्वामित्व वाली जमीन पर कोई व्यक्ति कब्जा करता है या खेती करता है या उसे अपने नाम पर स्थानांतरित करवा लेता है तो उसे सजा दी जाएगी। तो कोई भी व्यक्ति जोर जबरदस्ती ये काम नहीं कर सकता। खाली आदिवासियों की जमीन ही नहीं बल्कि अनुसूचित जाति के नाम की जमीन को भी नहीं कर सकते। लेकिन चूंकि प्रश्न का जो मोटिव वो आदिवासियों से जुड़ा हुआ था, इसलिए मैंने केवल आदिवासी के नाम यहाँ पर लिया है। लेकिन आप उत्तर में लिख सकते हैं कि अनुसूचित जाति और जनजाति के नाम पर आवंटित किसी जमीन को कोई भी दूसरा व्यक्ति अपने नाम पर नहीं कर सकता, कब्जा नहीं कर सकता, खेती के लिए उपयोग नहीं कर सकता। अगर इन तीनों में से कोई एक करेगा तो उसको सजा दी जाएगी। इसीलिए सी के जानू साहब ने और उनके कार्यकर्ताओं ने इसी कारण से सोचा कि 1989 का अधिनियम जो है वो उनके लिए काम का है। इसी कारण सी के जानू और अन्य आदिवासी कार्यकर्ताओं को लगा कि वे परंपरागत साधनों की, अब ये परंपरागत साधन मतलब क्या होते हैं?
जो सालों से इस्तेमाल कर रहे अपने लिए, जो जो ये लोग सालों से इस्तेमाल कर रहे कौन? जंगल उनके संसाधन है परंपरागत। जंगलों में रहना, चीजें बिन करके आजीविका चलाना, शिकार करना, ये उनके परंपरागत साधन है। छीने जाने के खिलाफ 1989 के अधिनियम का प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था जिसको हमने बहुत सटीक तरीके से किया। क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। चार क्या बोलता है? अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार NCERT Solutions के जो तीन मेन क्वेश्चन थे हमने वो कर लिए हैं। अब जो हमारा क्वेश्चन बनता है नेक्स्ट वो है आपके पेज नंबर 97 पर। पेज नंबर 97 पर एक क्वेश्चन लिखा गया। क्वेश्चन क्या लिखा गया है पहले पढ़ लेते हैं उसको। आपकी राय में दलितों और आदिवासियों को सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए आरक्षण इतना महत्वपूर्ण क्यों है, इसका एक कारण बताएं। देखिए पहले तो वर्ड समझना है, दलितों और आदिवासियों को सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए आरक्षण जरूरी है। आरक्षण क्या है? हमने आरक्षण की नीति भी पढ़ी थी। आरक्षण में क्या होता है? अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए विशेष आरक्षण की व्यवस्था की गई संविधान में। और कहीं ना कहीं क्या होता है, कहाँ की गई? शैक्षणिक मतलब शिक्षा में की गई। अगर आपको स्कूल कॉलेज में पढ़ना है तो वहां पर कुछ व्यवस्था की गई, छात्रावास की व्यवस्था है, सरकारी नौकरियों में भी कुछ आरक्षित पद रखे गए, आरक्षण की व्यवस्था है, न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स सेट करके रखा हुआ, ये सब सारी चीजें हमने क्लास के दौरान पढ़ी थी। क्या आपको लगता है कि सरकार ने जो सारा काम किया है ये आ, सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए बहुत जरूरी है? तो सामाजिक न्याय का मतलब क्या होता है? सोशल जस्टिस का मतलब क्या होता है? सामाजिक न्याय का मतलब होता है कि समाज में हो रहे भेदभाव के खिलाफ न्याय। समाज में भेदभाव क्या हो रहा है? हमारे इस देश में समाज में जो भेदभाव चलता है वो क्या चलता है? वो जाति के आधार पर चलता है, वो चलता है ऊंच नीच का भेदभाव। ये ऊंच नीच का भेदभाव क्या होता है? इसमें जाति के आधार पर अलग अलग जातियों को बांट दिया गया और कुछ विशेष जातियों को पिछड़ी जातियों के रूप में रखा गया है, जिनको बहुत सालों से जिनका शोषण हो रहा था। अब सामाजिक न्याय का मतलब होता है कि समाज में उनको बराबरी का दर्जा दिलाना, और आरक्षण की इस नीति से दूसरे जो समाज, जो अनुसूचित जाति और जनजाति के समाज है, उनको आरक्षण देकर के बाकी समाज के बराबर स्टेटस में लाना ही क्या कहलाता है? सामाजिक न्याय कहलाता है। दोस्तों एक खास बात मैं आपको बता दूं कि सामाजिक न्याय के जनक भारत में किसको कहते हैं? भारत में बी आर अंबेडकर साहब को फादर ऑफ सोशल जस्टिस कहा जाता है। सामाजिक न्याय के पिता या प्रणेता कहते हैं बी आर अंबेडकर साहब को। तो बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग बात है, चाहे तो आप इसमें लिख सकते हैं। ये बात समझ में आ गई आपको, इस क्वेश्चन का क्वेश्चन समझ में आ गया। अब क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि उनको क्या देना है, उनको बराबरी समानता का अधिकार देने के लिए, समाज में और समुदाय के, के बराबरी का दर्जा देने के लिए आरक्षण बहुत जरूरी है। दलित और आदिवासियों को सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए आरक्षण महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी के द्वारा समाज में व्याप्त असमानता को दूर किया जा सकता है। मैंने क्या बोला, समानता देने के लिए। तो आप समानता कब आएगी? जब असमानता खत्म हो जाएगी। तो ये जो ऊंच नीच की असमानता है ये खत्म हो जाएगी। तो सामाजिक भेदभाव को खत्म करने, सामाजिक असमानता को खत्म करने के लिए आरक्षण बहुत जरूरी है।
और अब वो छुआछूत वगैरह जो भी सिस्टम है वो सब कुछ खत्म हो गया है लगभग लगभग। वो इतना ट्रेंड में नहीं है जो पहले हुआ करता था। इवन आज से 20 साल पहले बहुत ज़्यादा था, लेकिन धीरे धीरे सरकार के प्रयासों से बहुत कम हो चुका है। प्रश्न क्रमांक अगले की बात करते हैं, पांचवी की बात करते हैं। ये आपको मिलेगा पेज नंबर 99 पे। जब आप पेज नंबर 99 देखेंगे अपना NCERT का, तो वहां पर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है कि क्या आपको ऐसा लगता है कि रत्नम को परंपरा रत्नम को परंपरागत रस्म निभाने के लिए जिस तरह मजबूर किया जा रहा था वह उसके मौलिक अधिकार का हनन है? मैं दोबारा रत्नम की कहानी तो नहीं सुनाऊंगा, लेकिन रत्नम की कहानी अभी जस्ट हमने एक दो क्वेश्चन पहले ही सुनी है, तो आप उस कहानी को सुन करके ये एनालिसिस करिए। आपको ऐसा लगता है कि रत्नम को वो उस रस्म के लिए, परंपरागत रस्म के लिए मजबूर किया जा रहा था? कौन सी रस्म? वही 20 पुजारियों के पैर धो करके नहाने की रस्म। तो उसका अगर जबरदस्ती उसको फोर्स किया जाए कि करना ही पड़ेगा, तो क्या उसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं है? तो बिल्कुल उल्लंघन है। कौन कौन से? समानता के अधिकार का उल्लंघन है। उससे इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि वो दलित फैमिली से है। तो बाकी सबको फिर तो सबका नंबर आना चाहिए ना कहीं से कहीं, सभी समुदाय को अगर मिलना चाहिए, अगर वाकई में ये पवित्र काम है तो सब सभी समुदाय के सभी लोगों को करना चाहिए ये काम। तो ये केवल उसको इसलिए कर, करवाया जा रहा है क्यों? क्योंकि वो दलित फैमिली से है। तो ये समानता का अधिकार के खिलाफ है। और उसकी स्वतंत्रता के अधिकार के खिलाफ क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति अपना काम करने के लिए बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है। तो उस व्यक्ति से ये काम क्यों करवाया जा रहा है? वो स्वतंत्र है ये काम करने से मना करने के लिए, तो उस पर दबाव नहीं डाल सकते। और एक और अधिकार का यहाँ उल्लंघन भी होता है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, कि उस व्यक्ति के ऊपर जबरदस्ती काम करवाया जा रहा है, काम को थोपना क्या कहलाता है? शोषण। अगर आपसे कोई जबरदस्ती काम करवाए तो उसको क्या कहते हैं हम लोग? एक्सप्लॉइटेशन बोलते हैं, शोषण कहते हैं। तो ये शोषण के विरुद्ध अधिकार भी हैं। तीन मौलिक अधिकार का यहाँ पर उल्लंघन होता है, लेकिन अगर हमको हमको दो ही लिखना तो हम दो भी लिख सकते हैं, तीन लिखना तो तीन भी लिख सकते हैं। बढ़ते हैं इस ओर आगे। तो दलित जाति के होने के कारण रत्नम को परंपरागत रस्म निभाने के लिए जिस तरह मजबूर किया जा रहा था वह उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है। क्यों? क्योंकि संविधान के अनुसार देश के सभी नागरिक समान है और उसके मौलिक अधिकार कौन कौन से का उल्लंघन है? समान है। तो हम बोल सकते हैं कि समानता का अधिकार का उल्लंघन है, समानता के अधिकार का उल्लंघन है, और एक और बोल सकते हैं हम स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन है उसका। स्वतंत्रता के अधिकार, समानता और स्वतंत्रता का जो अधिकार सब व्यक्ति को दिया गया है ये उसके खिलाफ है। तो खाली दलित जाति के होने के कारण उसे उसे इस बात के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता किसी विशेष जाति को लेकर के। तो ये भी ये भी लिखा जाता है ना कि भाई आर्टिकल पंद्रह बोलता है ना कि किसी व्यक्ति को जाति के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता, तो जाति के आधार पर भेदभाव था ही इस वजह से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर छह जो आपके पेज नंबर 99 पे लिखा हुआ है। आपको ऐसा क्यों लगता है कि दलित परिवार शक्तिशाली जातियों के गुस्से की आशंका से डरे हुए थे? इस स्टोरी में एक वाक्य भी आता है बीच में कि दलित परिवार जो अपर कास्ट है, जो शक्तिशाली जातियाँ हैं, जो वर्चस्वशाली जो जातियाँ हैं, उनसे क्यों डरे हुए थे? रत्नम ने तो मना कर दिया। हमने सुना कि रत्नम जब मना करता है तो शक्तिशाली जातियाँ तो गुस्सा थी थी, और जो रत्नम की जाति के लोग थे वो भी रत्नम के साथ नहीं दे रहे थे। तो ये क्यों नहीं दे रहे थे? इसलिए नहीं दे रहे थे क्योंकि निचली जातियाँ जो थी, जितने दलित परिवार थे दूसरे, उनको ये डर था, उनके गुस्से से ये डर था कि कभी ज़्यादा गुस्सा हो गया तो दिक्कत ये हो जाएगी कि हम लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं नहीं अभी, और हमारी पीढ़ियाँ पढ़ रही है, लेकिन हम तो मजदूरी करते हैं ना, और हम कहाँ मजदूरी कर रहे हैं? हम मजदूरी इन्हीं शक्तिशाली जातियों के खेतों में वहाँ पर मजदूरी करते हैं और उससे हमारा घर चलता है। अब रत्नम के मना करने पर क्या हुआ? मान लो गुस्सा आ गया उनको, गुस्सा आ गया तो हमको काम नहीं देंगे, हम जाएँगे कहाँ? हमारी आजीविका का साधन तो उनके ऊपर निर्भर है ना कहीं ना कहीं। तो अगर वो गुस्सा हो गया हमसे हमारा हमारा रोजगार छीन लिया तो हम लोग क्या करेंगे? तो बस यही डर था उनको, इसलिए वो डरे हुए थे। क्यों? क्योंकि उनके रोजगार जो है वो शक्तिशाली समुदाय के हाथ में था और बस इसी वजह से सालों से शोषण हो रहा था। अब सरकार ने बोला कि सब पढ़ सकते, सब नौकरी कर सकते, सबको डर खत्म हो गया। अब वो शक्तिशाली परंपरा जो थी ना, जो शक्तिशाली दबाव की जो पुरानी रस्में चल रही थी, वो सारी खत्म होती नजर आ रही है। क्यों? क्योंकि सबको समानता का अधिकार मिल गया है। दलितों की रोजी रोटी यानी आजीविका सवर्णों के खेत खलिहान पर काम करने से चलती थी। यही मैं बात बोलना चाह रहा हूं कि जो सवर्ण है, जो सवर्ण मतलब जो शक्तिशाली समुदाय है, जो ऊंची जाति है, उनके खेत खलिहान में काम करने की वजह से दलित समुदाय की जो रोजी रोटी आजीविका ही चलती थी। तो उनको डर था कि यदि सवर्ण गुस्सा हो गए तो उन्हें काम बंद कर दे, उनका काम बंद कर देंगे तो वे क्या खाएंगे और जिंदगी कैसे चलेगी। तो उनको डर था कि आगे क्या होगा, क्योंकि ये काम करने के अलावा दूसरा काम नहीं आता और बढ़िया काम चल रहा है, रोज रोजी रोटी चल रही है, तो नया काम कहाँ ढूंढेंगे, फिर नए जगह जाएंगे, शहरों में जाएंगे, दूसरे गांव में जाएंगे, तो बड़ी समस्या होगी। इसलिए हम हमारे दे हमारे गांव के लोगों से उनको नाराज़ ना करें तो बढ़िया है। इसी वजह से कई सारे लोग इस इसी रस्मों को पालन कर लेते और मान लेते। बस यही कारण है कि देश में आज भी ये छुआछूत, आज भी ये जो भेदभाव ये इसलिए खत्म नहीं हो रहा क्योंकि डिपेंडेंसी जब तक रहेगी ना, जब तक सारी सब शक्तियाँ जो है वो अपर कास्ट यानी सवर्ण के हाथ में रहेगी, तब तक शायद ये होता रहेगा। इसको खत्म होना चाहिए, समानता का अधिकार तो होना चाहिए। पेज नंबर हंड्रेड पर एक और क्वेश्चन दिया गया। पेज नंबर हंड्रेड में सातवां नंबर का क्वेश्चन है जो, जो क्या बोलता है कि क्या आप 1989 के कानून के दो प्रावधान का उल्लेख कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि हमने क्लास में यही तो पढ़ा है। हमने क्लास में क्या पढ़ा है? अब 1989 के दो प्रावधान का हमको उल्लेख करना है। अब यहाँ पर हमने टोटल चार पांच प्रावधान पढ़ लिए, दो कोई से भी लिख दो काम हो जाएगा। 1989 अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम है, सबसे पहले ये लिखना पड़ेगा। उसके कुछ प्रावधान इस प्रकार है। पहला प्रावधान, किसी व्यक्ति को ऐसी चीज खाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता जो कि अखाद्य है या गंदा पदार्थ है, उसको खाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता।
एक प्रावधान तो समझ में आ गया। दूसरा प्रावधान क्या बोलता है? दूसरा प्रावधान बोलता है कि जो जमीन अनुसूचित जाति और जनजाति के नाम पर आवंटित की गई, कोई भी व्यक्ति उस जमीन को हथिया नहीं सकता, कब्जा नहीं कर सकता, खेती के लिए अपने नाम स्थानांतरित नहीं कर सकता, अगर करता है तो सजा का प्रार्थी होगा। दो तो ये याद रह जाएंगे, ये नहीं याद रहे तो तीसरा लिख देना, अनुसूचित जाति और जनजाति और आदिवासी महिलाओं को भी यहाँ पर अधिकार दिया गया कि कोई भी दूसरा व्यक्ति अनुसूचित जाति और जनजाति की महिलाओं के साथ गलत व्यवहार करेगा या जानबूझकर उन पर हमला करेगा या जोर जबरदस्ती करता है तो वो भी क्या होगा, सजा का प्रार्थी होगा। अब इन तीनों में से जो दो आपको याद रह जाए वो लिख दो। तो यहाँ पर हमने दो आंसर्स मेंशन किए हैं, कौन कौन से? अगर कोई व्यक्ति अनुसूचित जाति जनजाति के व्यक्ति के नाम पर आवंटित की गई किसी स्वामित्व वाली जमीन पर कब्जा करता है या खेती करता है या उसे अपने नाम पर स्थानांतरित करता है तो उसे सजा दी जाएगी, एक याद रख लिया। दूसरा है, अनुसूचित जाति या जनजाति के किसी व्यक्ति को कोई अखाद्य या गंदा पदार्थ पीने या खाने के लिए विवश नहीं कर सकते, अगर ऐसा होगा तो वो भी क्या कहलाएगा, वो भी इस अधिनियम का उल्लंघन कहलाएगा। तो दो आपने यहाँ पर लिख लिए। तो दोस्तों कितना अच्छा है क्वेश्चन था जो हमने समझा, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर आठ आपको मिलेगा पेज नंबर हंड्रेड पर। पेज नंबर सौ अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको एक क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन बोलता है शब्द संकलन को देखें और अपने शब्दों में लिखें कि नैतिक रूप से निंदनीय पद का आप क्या मतलब समझते हैं। देखिए यहाँ पर शब्द संकलन में एक शब्द लिखा हुआ है जिसका नाम है नैतिक रूप से निंदनीय। अब ये क्या है, ये शब्द कहाँ से आया? 1989 का जो अधिनियम बनाया गया था तो वहां से लिखा गया था, एक तो शारीरिक रूप से खौफनाक, मतलब किसी व्यक्ति को शारीरिक प्रताड़ना दी गई तो ऐसे अपराध को भी लिस्ट किया गया, और दूसरे जो अपराध लिस्ट किए गए तो उसका नाम था नैतिक रूप से निंदनीय अपराध, उसको भी यहाँ पर लिस्टेड किया गया। नैतिक रूप से निंदनीय मतलब, नैतिकता का मतलब समझते हैं आप? नैतिकता का मतलब होता है अंग्रेजी में उसको कहते हैं मोरालिटी। मोरालिटी का मतलब होता है जो सबके लिए सही है वो सही है, यानी मानव होने के नाते अगर आप किसी से जानबूझ के कोई खराब काम करवा रहे हो तो ये तो अनैतिक काम हो गया कि यार कम से कम आप सभ्यता तो दिखाएं, ये काम इस व्यक्ति से क्यों करवा रहे हैं, और खास इस वजह से क्यों, क्योंकि वो उस जाति का है। तो जाति के आधार पर किसी व्यक्ति से जबरदस्ती फोर्सफुली वो काम करवाना यदि वो नहीं चाहता तो, तो नैतिक रूप से निंदनीय अपराध का मतलब होता है जो सबके लिए सही है ही नहीं, ये जो अमानवीय काम होते हैं, जिस काम को इंसान के लिए सही नहीं माना जाता, जो काम मानवीय प्रतिष्ठा के परे हो, जो इंसान की डिग्निटी के परे हो, तो वो काम आपसे करवाया जाना जो आप कर ही नहीं सकते। आप लड़ लोगे, कुछ भी कर लोगे, लेकिन वो काम नहीं करोगे कि नहीं ये काम करूंगा क्या मैं, ये मेरी डिग्निटी के खिलाफ है। तो कहीं ना कहीं मानव जो हमारी प्रतिष्ठा है उसके खिलाफ जो काम है उसी को हम लोग बोलते हैं नैतिक रूप से निंदनीय। तो इसका मतलब बस यही पूछा गया था, तो इसका उत्तर क्या होगा, नैतिक रूप से निंदनीय वह कार्य है जो समाज द्वारा स्वीकृत न हो, समाज में किस, जो समाज में कोई नहीं कर सकता, करना नहीं चाहिए किसी को, क्योंकि मान लो मेला उठाने की प्रथा है, अब जब टॉयलेट्स आ चुके हैं सब घर पे, तो फिर वो प्रथा क्यों चल रही है पुराने समय की कि भाई मेला जो है घर से उठा करके सिर पे रख के जा रहे और कहीं जाके फेंक रहे, तो ये अमानवीय कृत्य हो गया, तो इसको बोलते हैं हम लोग नैतिक रूप से निंदनीय। अथवा इस प्रकार का व्यवहार या कार्य जो समाज द्वारा स्थापित किए गए नैतिक मूल्यों का उल्लंघन करता है। नैतिक मूल्यों का मतलब जो अमानवीय है, जो मानवीय प्रतिष्ठा का उल्लंघन करता है, तो इसका मतलब यही होगा केवल कि नैतिक रूप से निंदनीय का मतलब ये है जो गलत है, मतलब हमेशा के लिए ऑलवेज रॉन्ग है, मतलब रॉन्ग, उसको आप पैसे दे करके या कुछ और चीज़ बता करके सही सच नहीं कर सकते। झूठ को कभी सच किया जा सकता है क्या? तो ये हमेशा नैतिक रूप से निंदनीय कार्य हमेशा निंदनीय रहेगा, भले ही आपको कोई करोड़ रुपए दे दे उस काम को करने के लिए, लेकिन वो काम गलत है तो भी गलत रहेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जैसे सिर पे मेला उठाने, आप सिर पे मेला उठाने का उसका एग्जाम्पल दे सकते हैं आप वहां पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या बोलता है, सिर पर मेला उठाने का क्या अर्थ हो समझते हैं? सिर पर मेला उठाने की, मेला ढोने की परंपरा। दोस्तों ये बहुत पुराने समय से देश में चली आ रही थी, अब तो हमारे देश में ये परंपरा बिल्कुल खत्म हो चुकी है, अब नहीं है, लेकिन 2003 तक बहुत सारे केसेस आते थे। अब ये मेला उठाने का मतलब क्या होता है? मेला का मतलब होता है दोस्तों गंदगी। गंदगी मतलब जो शौच की गंदगी होती है, मानव मूत्र, मलमूत्र और जानवरों का मलमूत्र उठाना, और वो भी खास किसी जातियों को एक काम दे दे कि आप ही का काम है, घर से मानव मूत्र उठा करके बाहर जाके फेंकाओ, तो दोस्तों कैसा लगेगा? ये बहुत बहुत ही ज़्यादा जो है एक ऐसा काम था जिसको हम लोग नैतिक रूप से निंदनीय मान सकते थे। तो यहाँ पर पूछा गया कि सिर पर मेला उठाने से आप क्या समझते हैं? सिर पर मेला उठाने से मतलब है जानवरों और मानवों के मल को मल को कैसे किसी भी इक्विपमेंट से, प्लास्टिक के बर्तन हो या कोई भी हो, उनसे उठा करके टोकरी में भर करके, टोकरी में ले लेकर के सिर पे रख करके कहीं दूर स्थान पर फेंकना, ये पूरी प्रथा का नाम वैसा ही कुछ है। बस यही शब्द आपको लिखना है, ठीक है। तो वहां लिखा है एक्चुअल में क्या, सिर पर मेला उठाने की परंपरा, हाथ से मेला ढोने की परंपरा, बात वही हाथ से मेला ढोले ढो रहे उसमें सिर पर रख के ले जा रहे हैं। अर्थ क्या है? मनुष्य द्वारा, ये काम मनुष्य करें, मनुष्य द्वारा झाड़ू, टीन और टोकरियों के सहारे पशुओं और इंसानों का मलमूत्र उठाकर ठिकाने लगाना, कहीं दूर पहुंचा देना। क्योंकि पहले जो जो शौचालय हुआ करते थी उनको हम लोग बोलते थे, मतलब वो ड्राई लेट्रिन्स बोलते थे उनको, शौचालय जो पुरानी होती थी, सूखी शौचालय होती थी। तो आज व्यवस्था पूरी सैनिटेशन वाली, आज दिक्कत नहीं है। लेकिन पहले क्या था, मल जो होता था उसको ये जो कुछ लोग जो होते थे, कुछ लोग को ये मकान दे दिया जाता था कि बस आपको ही करना है, तो वो उसको उठा करके मजबूरी में उनको फेंक के आते थे। तो ये काम जो है बंद कर दिया गया देश में। इसके बारे में अगले प्रश्न में हम लोग पढ़ेंगे।
NCERT की पाठ्य देखिए क्वेश्चन नंबर ये 101 पे मिलेगा आपको। पाठ्य पुस्तक में पेज नंबर 14 पर दिए गए मौलिक अधिकारों को दोबारा पढ़िए। पेज नंबर 14 कहाँ मिलेगा आपको? ये Chapter नंबर वन में ही है आपके पास। Chapter नंबर वन में मौलिक अधिकार की लिस्ट दी गई है। कौन कौन से? टोटल छह मौलिक अधिकार की लिस्ट दी गई वहां पर जो हमें दिए गए। कौन कौन से? आर्टिकल 14 से 18 तक की बात करता है समानता का अधिकार। आर्टिकल 19 से आर्टिकल 22 22 तक जो बात की जाती है उसको बोलते हैं हम लोग स्वतंत्रता का अधिकार। आर्टिकल 23 और 24 बोलता है शोषण के विरुद्ध अधिकार। और आर्टिकल 25 से 28 तक बात की जाती है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। और आर्टिक आर्टिकल 29 और 30 बोलता है सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार। और आर्टिकल 32 बोलता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। टोटल छह मौलिक अधिकार जिसकी लिस्ट हमारे पास में हमने पढ़ ली थी उसको, तो यहाँ पर मैंने खाली इसका डिस्क्रिप्शन दे दिया आपको। ये बोला दोबारा पढ़े उसको, ठीक है, हमने दोबारा से याद कर लिया उसको, दोबारा से पढ़ लिया। और सूच और सूची को दोबारा से पढ़े। ऐसे दो अधिकार का उल्लेख करें जिनका इस प्रथा के जरिए उल्लंघन हो रहा है। किस प्रथा के जरिए पूछना चाह रहा है? तो ये जो पेज नंबर 101 में जो प्रथा बताई गई है ये कौन सी प्रथा है? ये हाथ से मेला उठाने वाली प्रथा की अगर बात कर रहे हैं, हाथ से मेला ढोने की प्रथा या सिर पर मेला ढोने की प्रथा है, तो उसमें उल्लंघन किस बात का हो रहा है? क्योंकि हमने इसमें दो तरह की प्रथाओं के बारे में पढ़ा। एक तो रत्नम वाली रस्म जो पहले ही हो चुकी थी, और 101 वाले पेज में आपको ये सिर पर मेला उठाने वाली प्रथा की बात कर रहे हैं। तो कौन से अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? एक तो हो रहा है समानता का अधिकार का उल्लंघन। समानता, सब व्यक्ति को समानता का अधिकार है, तो फिर एक ही जाति के लोगों को क्यों ये काम दे दिया गया है जो कि जाति सूचक काम रख दिया गया, और बहुत सारे लोग ऐसे लोगों से बहुत दूर भी रहना पसंद करते हैं। ये गलत भी था, छुआछूत की भावना पैदा हो रही है, समानता नहीं, समानता का अधिकार का उल्लंघन हो रहा है। साथ ही साथ स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन है। हर व्यक्ति कोई भी काम करने के लिए स्वतंत्र है, उसको विवश नहीं कर सकते कि आप इस जाति के हैं तो पीढ़ी दर पीढ़ी आपको ये काम करना। हमने पढ़ा है यहाँ पर कि महिलाएं और औरतें ये काम पीढ़ी दर पीढ़ी कर रही थी, कि आपके परिवार में यही काम सौंपा गया आपको, तो ये तो कलंक है ना एक तरह से। तो फिर क्या है, मतलब ऐसे परिवार में पैदा होना उनके लिए फिर दुर्भाग्य हो गया है। तो तो ऐसा नहीं है कि उस व्यक्ति को, हर एक व्यक्ति को स्वतंत्रता का अधिकार है, वो चाहे तो उस चॉइस को मना कर सकता है। और वैसे भी सरकार ने 1993 में इस प्रथा को बैन लगा दिया था कि अब कोई भी किसी व्यक्ति से काम नहीं करवाएगा। सफाई कर्मचारी आंदोलन ने 101 में लिखा हुआ है ये पेज नंबर पे एक नेक्स्ट क्वेश्चन, सफाई कर्मचारी आंदोलन, सफाई कर्मचारी कौन? जो आ, सफाई कर्मचारी जो आ, मेला ढोते थे उन, उन्होंने आंदोलन किया। 2003 में जनहित याचिका दायर क्यों दायर की और अपनी याचिका में उन्होंने किस बात पर आपत्ति की? देखिए 2003 में क्या हुआ था, 2003 में कुछ ग्रुप्स थे जो सफाई कर्मचारी के ग्रुप्स थे। सफाई कर्मचारी बहुत बड़ा ग्रुप होता है दोस्तों, अगर आपके घर के बाहर कोई कचरा उठाने के लिए जो लोग आ रहे हैं वो सब सफाई कर्मचारी। ऐसे बहुत सारे सीवेज साफ करने वाले, ऐसे बहुत सारे कर्मचारी नगर निगम, ग्रामीण क्षेत्र, सब जगह। तो कुछ जगह क्या हुआ कि 2003 में याचिका फाइल की गई। याचिका क्यों फाइल की गई? क्योंकि 1993 में सरकार ने एक एक्ट पास किया था, एक एक्ट पास किया था जिसका नाम था the practice of manual scavenger And dry latrines prohibited, मतलब जो मेला उठाने वाले लोग हैं उस काम को उन्होंने बैन कर दिया, और जो शुष्क शौचालय मतलब सूखे शौचालय बना बन रहे थे उसके कंस्ट्रक्शन पर, उसके निर्माण पर भी क्या लगा दी, पाबंदी लगा दी। अब आप किसी व्यक्ति से मेला उठाने के लिए नहीं बोल सकते। लेकिन दो 1993 में एक कानून आया था, 10 साल में क्या हुआ, 10 साल बाद उन्होंने एनालिसिस किया और 2003 में याचिका फाइल की गई कि आपने 1993 में जो कानून बनाया था ना, जिस चीज को बैन करने के लिए हाथ से मेला उठाने, सिर पर मेला उठाने के लिए, तो वो प्रथा भी बंद नहीं, वो अभी भी चर्चा में है। और 1993 के बाद ऐसे कार्य में जुड़ने वाले लोगों की संख्या और बढ़ रही है, तो उनको कहीं ना कहीं बहुत ये लगा कि यार अभी ये तो करना चाहिए, याचिका फाइल करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने फिर इसमें फैसला भी दिया 2005 में, उसके बाद भी हम लोग आगे करेंगे। लेकिन फिलहाल क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि जनहित याचिका दायर क्यों की, क्यों? क्योंकि उनको लग रहा था कि 1993 में जो अधिनियम बनाया गया था वो जिस चीज को बैन लगा रहा था वो प्रथा अब भी चलन में है, तो इस वजह से उनने याचिका फाइल की थी। बस इसका उत्तर यही है। तो क्या उत्तर है इसका कि जनहित याचिका दायर करने का कारण यह था कि 1993 में सरकार ने employment of manual scavenger, employment of manual scavenger का मतलब होता है कि हाथ से या सिर से मैला उठाने वाले जो लोग हैं, और and construction of dry latrines act, dry latrines का मतलब होता है शुष्क शौचालय का निर्माण, 1993 पारित किया, जिसमें जिसमें इस कानून में सिर पर मेला ढोने की प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था कि वो प्रथा अब काम नहीं करेगी। लेकिन इस कानून के बाद भी प्रथा 2003 में भी जारी थी, तो 2003 में लगा कि भी जारी, अब तो अभी भी चल रहा है, तो अभी भी लोग जुड़े हुए, तो कहीं ना कहीं ये प्रथा, ये कानून काम नहीं कर रहा है, तो उसने इस कानून के खिलाफ क्या कर दी, याचिका फाइल कर दी। सफाई कर्मचारी आंदोलन को मौलिक अधिकार के उल्लंघन पर काफी आपत्ति थी कि मौलिक अधिकार को सुरक्षा प्रदान करने के लिए 1993 में सरकार एक कानून बनाती है, लेकिन इस कानून पर काम नहीं हो रहा, सरकार ने अच्छे से काम नहीं किया, इसलिए आज भी प्रथा चल रही है। क्योंकि अगर यहाँ पर लोगों को सजा देने का प्रावधान किया जाता तो कहीं ना कहीं ये कानून, ये जो लोग जो अभी भी जुड़े हुए हैं मेला ढोने पर, इनको सबको न्याय मिल जाता। तो ये कुछ हुआ था, इस वजह से सफाई कर्मचारियों ने 2003 में ये याचिका फाइल की। अब देखो याचिका फाइल करने के बाद क्या हुआ, ये क्वेश्चन नेक्स्ट आ जाता है, 101 पर ही मिलेगा आपको पेज नंबर। और याचिका फाइल करने के बाद सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला देता है 2005 में। तो इससे क्वेश्चन पूछ लिया कि 2005 में इस याचिका पर विचार करने के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने क्या किया। सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया। सर्वोच्च न्यायालय ने सबसे पहले क्या बोला कि सरकार के उन सभी विभाग मंत्रालय को सूचित कर दिया कि छह महीने के अंदर पहले तो सच्चाई का पता लगाए कि क्या 1993 के बाद वाकई में मेला ढोने वाले की प्रथा बंद हुई है, क्या आज भी चलन में है। तो अगर सच्चाई है तो छह महीने के अंदर उन लोगों का पुनर्वास की व्यवस्था करें, उनको रिहेबिलिट करें, यानी उनको दोबारा से उनको नए काम दिए जाए, उनको घर बन दिए जाए व्यवस्थित, उनको उनकी लाइफ को जो आजीविका के दूसरे साधन जुटाए जाए, उनका पुनर्वास किया जाए, इस प्रथा से उनको निजात दिया जाए। तो ऐसा ही कुछ उसमें लगाया गया। तो सरकार ने क्या किया, 2003 तेरह में एक और कानून बना दिया कि मेला उठाने वाले लोगों के पुनर्वास की व्यवस्था का कानून, और फिर पुनर्वास किया भी गया बाद में। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पर जो फैसला है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सरकार को उन्होंने हिदायत दी। अक्सर सुप्रीम कोर्ट सरकार को इस बात का आदेश दे सकता है कि जो हो रहा है आप उसमें काम नहीं कर रहे हो। तो क्या हुआ, सर्वोच्च न्यायालय का आदेश, केंद्र व राज्य सरकार के सभी विभाग मंत्रालय छह महीने के अंदर इस बात की सच्चाई का पता लगाए जो 2003 में सफाई कर्मचारियों ने जो जो याचिका फाइल की थी, क्या वाकई में प्रथा बंदी हुई है। यदि प्रथा अभी भी प्रचलन में पाई जाती है तो संबंधित सरकारी विभाग ऐसे लोगों की मुक्ति और पुनर्वास के लिए समयबद्ध कार्यक्रम तैयार करे। कम से कम टाइम पे इनको वापस से क्या करे, इनका पुनर्वास किया जाए, वापस से इनको स्टेबल किया जाए और पुरानी लाइफ में इनको लौटा दिया जाए ताकि वो ये काम से मुक्ति मिल जाए और दूसरा काम इनको दिया जाए और व्यवस्थित इनको कुछ एवज में रोजगार भी दी जाए, ऐसा कुछ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, तालिका वाला क्वेश्चन। तालिका का अध्ययन करें। प्रश्न में आपके आपके सामने अलग अलग तरीके से दो प्रश्न पूछे गए। अब तालिका को हम लोग सॉल्व कैसे करते हैं थोड़ा समझ लें। तालिका दी गई है, यहाँ पर तीन अलग अलग कॉलम दिए गए आपको, तीन कॉलम में तीन अलग अलग रो दी गई है। तो इन तीन कॉलम में क्या है, तीन प्रश्न दिए गए। पहले तो दी गए कि योजनाओं की सूची है जो आपको देखना है। दूसरा पूछना है कि ये योजना किस बारे में, जिस योजना के बारे में यहाँ दिया गया इसका संबंध किस चीज से है। और तीसरा जो क्वेश्चन बोलता है, क्या बोलता है कि आपकी राय में इससे सामाजिक न्याय को कैसे बढ़ावा मिलता है। मतलब ये योजना अगर रखी गई किसी व्यक्ति या विशेष के लिए तो क्या है सामाजिक न्याय को बढ़ावा देती है। इसका मतलब तो साफ हो गया है कि जो योजनाओं की लिस्ट बनाई गई है, जितनी भी योजनाएं देश में आती है वो सब सामाजिक न्याय के लिए आती है। क्या कभी आपने सुना है कि अमीर लोगों के लिए देश में योजनाएं आ रही है? इस देश में हमेशा सामाजिक न्याय की ही योजना आती है, कल्याणकारी योजना आती है, गरीब लोगों को ऊपर उठाने के लिए, अनुसूचित जाति और जनजाति के कल्याण के लिए योजना आती है। तो पहली पहला हम पढ़ लेते हैं, पहला क्वेश्चन क्या है, विद्यार्थियों के लिए वजीफे की व्यवस्था, छात्रावास की बात कर रहे हैं। विद्यार्थियों के लिए वजीफे की व्यवस्था, छात्रावास की सुविधा या अलग से कोई जो छात्रवृत्ति मिलती है उसकी व्यवस्था की जा रही है। तो छात्र विद्यार्थियों के लिए ऐसी व्यवस्था इस योजना के, ये योजना किस बारे में, ये विद्यार्थियों की साक्षरता के बारे में है ना, तो ये तो साक्षरता से संबंधित है। किसके लिए? विद्यार्थियों की साक्षरता से संबंधित है। किसी विशेष ग्रुप के विद्यार्थियों की बात कर रहे हैं यहाँ पर, या तो ये अनुसूचित जाति और जनजाति के बच्चों की बात करें जिनको अलग से व्यवस्था की जाती है। अब क्या ये सामाजिक न्याय के, के को बढ़ावा देता है? तो बिल्कुल बढ़ावा देता है। इससे क्या होता है, इससे समाज में सबको समानता का अधिकार मिलता है, पढ़ने का अधिकार मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। दूसरा बोलता है विशेष स्थानों का गठन। अब विशेष स्थानों का गठन क्यों करते हैं हम लोग? ये योजना किस बारे में? ये योजना विशेष जातियों के बारे में हो सकती है, विशेष विशेष अधिकार को दिलाने के बारे में हो सकती है, तो इससे भी सामाजिक न्याय तो होगा। मैं आपको उत्तर इसका तीनों का बता दूंगा।
तीसरा बोल रहा है कि सरकारी स्कूल में लड़कियों के, के लिए विशेष योजना है। इसका मतलब लड़कियों में साक्षरता को बढ़ाना या लड़कियों की सुरक्षा से संबंधित हो सकता है। अगर लड़कियां पढ़ेगी तो अपना काम खुद करेगी, जॉब्स करेगी, व्यवस्थित करेगी, तो उनको डिपेंडेंसी कम होगी। कहीं ना कहीं ये ये समानता के अधिकार की बात करता है, तो लड़कियों को भी लड़कों के बराबर समानता मिलना चाहिए। इसका उत्तर देख लेते हैं। तीनों प्रश्न आप याद रखना, एक विद्यार्थियों के लिए, एक विशेष स्थान के लिए और एक लड़कियों के लिए। तो पहले का उत्तर क्या होगा? यह योजना किस बारे में थी? कौन सी? विद्यार्थियों के लिए विशेष वजीफे तैयार करना। तो दलित का शैक्षणिक स्तर सुधारने के लिए की गई, साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए की गई थी योजना, लाई गई थी। दूसरा, आपकी राय में इससे न्याय, सामाजिक न्याय को कैसे बढ़ावा मिलेगा? कैसे मिलेगा? शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों को बराबरी का अवसर मिलेगा ना। जब जो शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े वर्ग थे अब वो पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि उनको कुछ अधिकार दे दिए, कुछ अलग से आरक्षण दे दिए, तो वो दूसरे वर्गों के बराबर आएंगे और नौकरियां भी करेंगे। अगर मैं बात करूं विशेष विशेष स्थानों का गठन किया जा रहा है, विशेष स्थान क्यों क्यों गठन किया जा रहा है? क्योंकि सामाजिक सुरक्षा देने के लिए, सामाजिक सुरक्षा देने के लिए मान लो अनुसूचित जाति एक एरिया बना दिया, अनुसूचित जाति अनुसूचित क्षेत्र बना दिया गया और हर क्षेत्र में एक थाना बना दिया गया, तो विशेष क्षेत्रों का गठन किया जाता है सामाजिक सुरक्षा के लिए। और आपकी राय में सामाजिक न्याय को बढ़ावा देता है क्योंकि विभिन्न अपराधों में न्याय की उम्मीद कर सकते हैं यहाँ सब। दोस्तों अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 आपने पढ़ा है, उसमें क्या किया गया है कि जब भी कोई व्यक्ति इसके खिलाफ कोई कार्रवाई करवाता है तो उसके लिए याचिका फाइल करने के लिए वो थाने तो जाएगा, लेकिन थाने भी अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए ही बनाए गए, स्पेशल एस टी एस सी थाने बनाए गए ताकि उनकी सुनवाई अच्छे से हो जाए और कोई भी व्यक्ति यहाँ पर उनके साथ भेदभाव न कर सके, थाने में भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या विशेष जगह का गठन किया, वो सामाजिक सुरक्षा पैदा करता है, साथ ही साथ विभिन्न अपराधों से न्याय की उम्मीद भी कर सकते हैं ऐसे में। अब बात करते हैं महिलाओं की कि विशेष लड़कियों के लिए विशेष योजना का प्रावधान किया गया। क्यों? लड़कियों की साक्षरता बढ़ाने के लिए, महिलाओं में साक्षरता स्तर को बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है। यदि महिलाओं को साक्षरता किसी एग्जाम में बोल दिया कि 50% पद जो है महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे, क्यों? ताकि महिलाएं आगे बढ़कर हिस्सा लेगी और पुरुष के बराबर काम करेगी। महिलाओं को पुरुषों के बराबर आने का अवसर देने के लिए सामाजिक न्याय का मतलब होता है समानता से, हर वो असमान चीजें जो इंडिया में चल रही है, हर वो भेदभाव को खत्म करना ही सामाजिक न्याय। तो बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। इस तरह से हमने हमारा NCERT सॉल्यूशन दोस्तों यहाँ पर कर लिया है कंप्लीट। NCERT सॉल्यूशन के अंतर्गत बहुत सारी चीजें हमने समझी, बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन के उत्तर भी हमने समझे। आशा करता हूं कि आपको सारे क्वेश्चन के उत्तर सटीक मिल गए होंगे और आपको समझ में भी आ गए होंगे। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो यूट्यूब पर सिक्वेंशियली नहीं मिल रहे तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए लेकर के आया है। Magnet brains dot com जो हमारे वेबसाइट है वहां पर आप विजिट कर सकते हैं। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पर जाओगे वहां आपको मिलने वाला है 100% फ्री Number India's number one online educational platform. ये इंडिया का number one free, hundred percent free है। हंड्रेड परसेंट का मतलब दोस्तों हंड्रेड परसेंट ही होता है। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई चार्ज किसी वीडियो के लिए आपसे नहीं लिया जाएगा। तो कितनी अच्छी बात है दोस्तों। आप यहाँ पर अपना कर सकते हो अपना कोर्स एक्सप्लोर। यहाँ पर आप सीबीएसई हिंदी मीडियम पर जाइएगा, जैसे सीबीएसई हिंदी मीडियम पर आप क्लिक करेंगे आपको आपकी क्लास यहाँ पर देखनी, कौन सी क्लास में है आप, आप आठवीं क्लास में, तो आठवीं क्लास पर क्लिक करिए ना। जैसे ही आप आठवीं क्लास पर क्लिक करेंगे, अष्टमी कक्षा के को पढ़ाने वाले हिंदी मीडियम में जितने भी टीचर आपको पढ़ा रहे होंगे उनके फोटो आपके सामने आ जाएंगे। जैसे मैं ही आपको पढ़ा रहा हूं, मेरा फोटो भी आपके सामने आ गया। आपको करना क्या है, सामाजिक विज्ञान पढ़ना है ना, तो सामाजिक विज्ञान यहाँ पर दो चैप्टर दी, दो अलग अलग सब्जेक्ट दिए गए। एक दिया गया है नागरिक शास्त्र, एक दिया गया है भूगोल। मान लो मुझे भूगोल पढ़ना है तो मैं भूगोल के नीचे वॉच नाउ पर क्लिक करूंगा। जैसे मैं वॉच नाउ पर क्लिक करता हूं, पूरा भूगोल के अंदर मेरे सारे चैप्टर यहाँ पर आ जाएंगे। वॉच चैप्टर वाइज वीडियो, देखो ये भूगोल का पहला चैप्टर दिख रहा है आपको, संसाधन, पाठ्यक्रम परिचय, तो इसमें मैंने सारे वीडियो कंप्लीट कर लिया है, तो सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। टॉपिक वाइज सारे वीडियो मिलेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका वीडियो हो जाएगा वहीं शुरू और आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं। तो बहुत अच्छा तरीका है दोस्तों, यहाँ पर जाकर नेक्स्ट वीडियो करके आप नेक्स्ट वीडियो भी देख सकते हैं। तो ये एक अच्छा तरीका है अपने कोर्स को पढ़ने का, और नोट्स बनाए दोस्तों और टॉप करके दिखाएं। तो मैग्नेट ब्रेन्स का ये विकल्प बहुत अच्छा है। मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए लेकर के आया है हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो क्लास छः से क्लास बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में दी जा रही है दोस्तों। और अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में हमारे ये अपने अनुभव जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.